नमस्कार दोस्तों, ये है आपका channel Let's Learn Law. मैं कलर चेंज कर लेते हैं। तो आज हम स्टार्ट करेंगे सेक्शन 26 से। Section 26 of Indian Penal Code है हमारा Reason to believe, यानी कि यकीन करने के लिए कोई ठोस सबूत या वजह। A person is said to have reason to believe a thing. अगर कोई हमको किसी चीज़ पे यकीन दिलाना है तो उसके पास सफिशिएंट कॉज होना चाहिए। मान लीजिए कोई कहता है कि मैंने ए को बस स्टैंड पे देखा, तो हम उसकी बात पे क्यों यकीन करेंगे? इसलिए करेंगे अगर वो हमें कोई फ़ोटो दिखा देता है, वीडियो दिखाता है, सीसीटीवी कैमरे की वीडियो दिखा देता है कि देखो मैंने उसको वहाँ बस स्टैंड पे देखा था, तो हम उसकी बात पे यकीन कर लेंगे। तो सेक्शन 27 है Property in possession of wife, clerk और servant. When the property is in the possession of a wi-, person's wife, clerk or servant on account of that person, it is that person's possession in the meaning of the word. इसका मतलब ये है कि अगर कोई प्रॉपर्टी है और वो एक ही वाइफ के पास है तो ये माना जाएगा कि वो प्रॉपर्टी ए के पास ही है, या वाइफ के पास है, clerk के पास है, या servant के पास है। Explanation में क्या दे रखा है, कोई पर्सन है वो टेम्परेरी अपॉइंट हुआ है कि clerk है या servant है, तब भी वो clerk या servant की मीनिंग में आएगा इस सेक्शन के अंतर्गत। ये नहीं कि मैंने उसको 2 दिन के लिए रखा था, उसके हाथ में कोई चीज़ आई तो वो मैं उसके लिए बाध्य नहीं हूँ, वो जब भी बाध्य होगा उसके लिए। Counterfeit, counterfeit का मतलब होता है रिजेंबल करना, मतलब नकल करना या कोशिश करना कि किसी चीज़ में वो रल जाए, मिल जाए, घुल मिल जाए। A person is said to be counterfeit who causes one thing to resemble another thing, intending by means of that resemblance to practice deception or knowing to likely that deception will thereby be practiced. जैसे नकली नोट हो गए, या हम किसी चीज़ की जैसे कॉपी बना देते हैं कि कोई नाइकी का शूज़ है ओरिजिनल, उसका सेम कॉपी बना दिया कि पता नहीं चले रिजेंबल हो चुका है। It is no essential to counterfeiting that the imitation should be exact, कि exact copy होनी चाहिए। When explanation 2 है, when a person causes one thing to resemble another thing and the resemblance is such that a person might be deceived thereby, It shall be presumed, ये ऐसा माना जाएगा, until the contrary is proved that the person so causing one thing to resemble the another thing intended by means of that resemblance to practice the resemblance. जब तक ये माना जाएगा, जब तक ये प्रूव नहीं हो जाता कि जिस पर्सन ने उसकी नकल का सामान बनाया है उसको धोखा देने के लिए, और is likely to be deception would thereby be practice, जब तक उसको यही माना जाएगा कि उसने नकल का सामान, जब तक वो प्रूव नहीं कर सकता, जब तक वो प्रूव नहीं हो जाता। Document, document का मतलब है any matter expressed और described upon any substance by means of letter. कोई भी, किसी भी सब्सटेंस के ऊपर, कपड़े के ऊपर, कप, प्लास्टिक के ऊपर, कागज के ऊपर, लकड़ी के ऊपर, letters, figures, marks और by any one of the means intended to be used और which may be used as evidence of that matter. कोई भी document जैसे कागज के ऊपर हो गया, कपड़े के ऊपर कुछ लिख दिया हमने, कुछ प्रिंट कर दिया, तो उसको हम document कहेंगे। Explanation 1, it is immaterial by what means और upon what substance the letter, पत्थर के ऊपर भी है अगर उसको मान सकते हैं document. Illustration क्या दे रखे है, राइटिंग एक्सप्रेशन, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट होगा उसको हम document मानेंगे, कोई चेक होगा वो उसको document मान, power of attorney document है, मैप प्लान ये भी सब document है, डायरेक्शन दे रखी है, इंस्ट्रक्शन दे रखी है, वो भी document है। Explanation 2, whether is express by means of letters, marks, किसी भी तरह लेटर, marks या फिगर्स के बारे में कोई मर्चेंटाइल, मर्केंटाइल यूजेस का कोई भी document है, shall be deemed to express such within the meaning of this section. जो इस सेक्शन के अंदर डिस्क्राइब कर रखा है उन लेटर्स फिगर्स के अंदर माना जाएगा अगर कोई मर्चेंटाइल और या किसी अदर यूजेस के अंदर कोई भी यूज हुआ है। इलस्ट्रेशन क्या है इसकी, A writes his name in the bank of, एक ने अपने bill of exchange के पीछे अपना नाम लिख दिया। इसका मतलब ये हुआ कि मर्चेंटाइल यूजेस का एक पार्ट है और इसको जो चेक है या बिल है एक्सचेंज का उसको होल्डर को पे किया जाएगा। The endorsement is a document, जो उसने ये document इंडोर्स कर दिया वो document हो गया, कोई भी चेक हो गया, bill of exchange हो गया, और वो इस तरह से लिखा होना चाहिए, पे टू द holder और the words to exact that has written over the signature, जो प्रैक्टिस होती है उसके हिसाब से लिखा होना चाहिए। 29 ए इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड्स, जो हमारा IT act है उसके सेक्शन वन के सब सेक्शन टी के अंदर जो मीनिंग दे रखा है इलेक्टोरल रिकॉर्ड वो माना जाएगा। वैल्यूएबल सिक्योरिटी, जो भी सिक्योरिटी मतलब कोई भी डॉक्यूमेंट वैल्यूएबल सिक्योरिटी जब कहलाएगा जब वो किसी लीगल राइट को क्रिएट करता है, एक्सटेंड करता है, ट्रांसफर करता है, रिस्ट्रिक्ट करता है, एक्सटिंग्विश करता है। जैसे विल हो गया, रिलीज डीड होगी, रजिस्ट्री होगी, ये सब हमारी वैल्यूएबल सिक्योरिटीज है, क्योंकि इसके थ्रू एक का राइट दूसरे को ट्रांसफर होता है, कोई ओनर बनता है, किसी का राइट क्रिएट होता है, किसी का एक्सटेंड एक्सटिंग्विश होता है। और whereby any person acknowledge that he lies under legal liability और has not a legal right, या कोई डिग्री हो गई, वो एक वैल्यूएबल सिक्योरिटी होगी। जैसे कि इलस्ट्रेशन देख लेते हैं, A writes his name on the back of a bill of exchange, A ने अपना नाम लिख दिया। As the effect of this endorsement is to transfer the right to any person who may become the unlawful holder of it, the endorsement is valuable security. इसको ट्रांसफर कर दिया तो ये वैल्यूएबल सिक्योरिटी होगी क्योंकि उसका राइट दूसरे को ट्रांसफर हो गया है। तो चलिए हमने यहाँ तक अपना कवर कर लिया। अगली वीडियो में हम करेंगे सेक्शन 31 से लेकर सेक्शन 40 तक कर लेंगे, फिर उसके आगे देखते हैं फिर आगे की क्या रहता है। तो चलिए, thank you for watching, please like share subscribe our channel, let's learn law.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.